Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं फिर से आप सभी के लिए लेके आई हूँ घरेलू नुस्खा जो कि आपके बढ़े हुए कान को छोटा करेगा और सिर्फ हमें उसके लिए एक ही चीज़ चाहिए जो कि आपको उसका लाभ देगा। इससे पहले भी मैंने आपके साथ कई सारी वीडियो इस इस टॉपिक पे शेयर की हुई है और वो सारी वीडियो आपने बहुत ज़्यादा पसंद किया है, उसके लिए आप सभी का थैंक यू सो मच आप सभी का। और तो आज का वीडियो जो है आ, बहुत ही यूज़फुल है, तो आप पूरा देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिले। सबसे पहली बात कि अगर आप अपने कान के छेद को बड़ा नहीं होना देना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या-क्या चीज़ें करनी चाहिए, क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए, सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। आजकल बड़े साइज़ वाले और लटकने वाले इयररिंग का फैशन है और आप अपने आसपास ऐसे लड़कियों को भी देखते होंगे जो कि इस साइज़ के इयररिंग पहनती हैं, लेकिन ऐसे इयररिंग पहनने से कान में पियर्सिंग वाली जगह पे खिंचाव होने का डर रहता है। कभी-कभी भारी इयररिंग्स पहनने से कान, कान में खिंचाव होता है और कान के छेद बढ़ जाते हैं, जिन्हें अगर समय से ना ध्यान दिया जाए तो वो फट और कट भी जाते हैं। अगर आप भी कान के छेद बड़े होने नहीं देना चाहते हैं तो आपको इस बातों का खास ध्यान रखना होगा। साथ ही अगर आपके छेद बड़े हो गए हैं तो उसको इस घरेलू नुस्खे से आप कैसे दूर कर सकते हैं, आइए जानते हैं। ऐसे बढ़े हुए कान के छेद को ऐसे हम दूर कर सकते हैं। अगर आपके बड़े झुमके पहन रही हैं तो कोई ना कोई सपोर्ट ज़रूर लें। कपड़े पहनते समय भारी या लंबे इयररिंग्स उतार दें। कभी भी ज़्यादा देर के लिए लटकने वाले इयररिंग ना पहनें, इससे कान के छेद जल्दी बढ़ जाते हैं। अगर एक बार आपने उस जगह की सर्जरी करवाई हो तो कम से कम अगले छः महीने तक दोबारा से उस जगह की पियर्सिंग ना करवाएं। अगर आपके कान के छेद बढ़ गए हैं तो इस घरेलू उपाय से आसानी से छोटे कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं आगे जानिए। इसके लिए आपको क्या चाहिए, एक ही चीज़ चाहिए, वो है टूथपेस्ट। वही टूथपेस्ट जो आप डेली यूज करते हैं अपने दांतों को चमकाने के लिए। सबसे पहले कानों के नीचे एक टेप लगा लीजिए जिससे कि कुछ लगाने पर हटे ना। इसके बाद इसमें टूथपेस्ट भर दीजिए और उसके चारों बाहर तरफ बाहर की जगह पर साफ पानी से साफ कर लें। रात भर लगा रहने दें और बाद में दूसरे दिन नॉर्मल पानी से आपको धोना है। पानी से धोने के बाद इसमें कोई भी मॉइस्चराइज़र लोशन ज़रूर लगाएं, क्योंकि वहाँ की स्किन ड्राई हो जाती, इसलिए हमें ज़रूर लगाना चाहिए लोशन, क्योंकि पेस्ट से आपकी स्किन ड्राई हो गई है। इस विधि को आपको रोज़ाना करना है। जब तक इसमें कोई भी इयररिंग ना पहने जब तक आपको कान के जो साइज़ है वो कम। उम्मीद करती हूँ कि एक छोटी चीज़ आपके बहुत काम आएगी और आपको वीडियो पसंद आएगी। और पहले के वीडियो आपने नहीं देखा है तो उनको भी आप ज़रूर देखें, उसमें भी हमने कई सारे अलग अलग टिप्स शेयर किए हैं, तो आप उस वीडियो को भी देखें। मिलती हूँ मैं फिर अपनी अगली वीडियो में, तब तक आप अपना बहुत सारा ख्याल रखें। Thanks for watching my video.